हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Micromax I N one Android mobile phone में आप जो है touch vibration setting को आप डिसेबल कैसे कर सकते हैं और ये touch vibration setting जो है डिसेबल करने के बाद काम कैसे करती है, आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में बताने जा रहा हूँ। तो चलिए यहाँ पर जो हम वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन में सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज ओपन कर लीजिए और आपको जो है नीचे की साइड में आना है। यहाँ पर आपको जो है साउंड का ये ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। साउंड के इस ऑप्शन पर आपको जो है सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद आपको साउंड के इस पेज में जो है नीचे की साइड में आना है और यहाँ पर आपको जो है टच वाइब्रेशन का ये ऑप्शन मिल जाएगा। ठीक है, टच वाइब्रेशन का ये ऑप्शन आप जो है सिलेक्ट कीजिए तो ये सेटिंग जो है आपकी डिसेबल हो जाती है। ठीक है, अब ये सेटिंग जो है टच वाइब्रेशन के डिसेबल होने के बाद काम कैसे करती है ये मैं आपको समझा देता हूँ। आप अपने मोबाइल फ़ोन के किसी भी एप्लीकेशन में, किसी भी एप्लीकेशन के अंदर होंगे या फिर आप अपने मोबाइल फ़ोन की किसी भी मोबाइल फ़ोन के किसी भी पेज पे होंगे तो आप किसी भी ऑप्शन को जो है टच करेंगे तो आपका मोबाइल फ़ोन जो है वो वाइब्रेट नहीं करेगा। ठीक है, ये सेटिंग जो है इनेबल होने पर वाइब्रेशन क्रिएट करती है, हम किसी भी सेटिंग को, किसी भी ऑप्शन को टच करते हैं तो। ठीक है, तो ये अब आपने जो है इस सेटिंग को डिसेबल कर दिया यानी कि ऑफ कर दिया है, तो ये सेटिंग आपकी जो है डिसेबल होने के बाद किसी भी ऑप्शन पर टच करने पे वाइब्रेशन क्रिएट नहीं करेगी। ठीक है, तो ये सेटिंग जो है कुछ इस तरीके से काम करती है। ठीक है, तो यहाँ पर जो है मैं आपको इस सेटिंग को ढूँढने का एक शॉर्टकट तरीका बता देता हूँ आपके मोबाइल फ़ोन में। ठीक है, तो इसके लिए आपको करना क्या है कि आपको अपने मोबाइल फ़ोन की होम स्क्रीन पर आ जाना है और यहाँ पर आपको सेटिंग पेज ओपन कर लेना है। सेटिंग पेज ओपन कर लीजिए। सबसे ऊपर आपको जो है ये सर्च सेटिंग का ऑप्शन दिया हुआ है, इसे आपको सिलेक्ट करना है। अब यहाँ पर आपको जो है सर्च बार में टाइप करना है टच वाइब्रेशन। जो सेटिंग का नेम है वो आपको यहाँ पर जो है टाइप कर देना है। ठीक है, टच वाइब्रेशन। तो नीचे की साइड आपको ये ऑप्शन शो हो जाएगा टच वाइब्रेशन का। जब ये ऑप्शन शो हो जाएगा तो आपको इसे जो है सिलेक्ट कर लेना है। तो जब आप इसे सिलेक्ट कर लेंगे तो इससे होगा क्या कि आपका मोबाइल फ़ोन आपको डायरेक्ट इस सेटिंग में लेकर आ जाएगा और इस सेटिंग को जो है ये हाईलाइट करके दिखाएगा। तो ये मैंने आपको एक शॉर्टकट तरीका बता दिया इस सेटिंग को ढूंढने का।